Hi guys, welcome back to NB Learning. आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी का टॉपिक है, TIDAL ENERGY। तो TIDAL ENERGY क्या होती है? टाइडल पावर प्लांट जो हैं ये बेसिकली एक हाइड्रो पावर प्लांट्स की टाइप्स होती है। और टाइड्स बेसिकली जो है वो हमारा जो चाँद है, चाँद की जो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जो होता है हमारे जो समंदर का लेवल है, समंदर के पानी का लेवल है वो बढ़ जाता है, बढ़ता है और फिर कम हो जाता है। तो इस जो फिनोमिना है जो कि कुदरती या नेचुरल फिनोमिना है, इस फिनोमिना को यूज़ करते हुए हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि हमारा जो चाँद का एक दिन होता है यानी कि ल्यूनर डे होता है, उसमें जो है हमारा जो समंदर के पानी का लेवल है वो दो दफ़ा कम या ज़्यादा होता है। यानी कि जो ओशंस हैं, ओशंस के पानी का जो लेवल है हमारे ए, एक दिन में दो दफ़ा अप और डाउन होता है। ये नेचुरल होता है, हमारे चाँद की ग्रेविटेशन पुल की वजह से हो सक, होता है। तो इसको जो है हम यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोड्यूस कर सकते हैं। During one lunar day the ocean water level raise twice and fall twice, यानी कि दो दफ़ा रेज होता है और दो दफ़ा लो होता है एक दिन में। तो इसका जो इंटरवल होता है यानी कि एक लो और हाई टाइड के दरमियान वो छः घंटे का होता है। और टाइडल रेंज डिफरेंस जो है वो consecutive high tide and low tide. During high tide the water flow into the dam and during low tide water flow out which results in moving the turbine. यानी कि जब हमारा टाइड हाई हो जाती है, यानी कि जब समंदर का लेवल हाई होगा तो उसमें क्या करते हैं, पानी को जो है वो डैम के अंदर ले लेते हैं और फिर जो उसका स्विच गेट होता है उसको बंद कर देते हैं। और उसके बाद जब पानी नीचे चला जाता है तो फिर स्विच गेट को खोल देते हैं, जिससे जो है हमारी प्रेशर डिफरेंस आता है, यानी कि हाइट का डिफरेंस आता है, जिससे हमारी जो है वो टरबाइन जो है चलती है और उससे जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। तो टाइड्स क्या है? Basically tides are the periodic rise and fall of sea surface occurring once or twice a day, driven by gravitational attraction of sun and moon by the earth rotation. यानी कि वही मैंने बताया जो हमारी टाइड्स हैं ये समंदर के लेवल का कम या ज़्यादा हो जाना, ये दिन में दो दफ़ा होता है, तो इसको जो है हम जो है टाइड्स कहते हैं। Tides electricity generation work as the tides come in and again when it goes out. यानी कि <clears throat> टाइड्स के दौरान क्या होता है, हमारे पानी को स्टोर कर लिया जाता है, फिर जब लो टाइड आती है तो फिर गेट को खोल के टरबाइन को चला दिया जाता है। अब ये तस्वीर में आप देख सकते हैं हाई टाइड्स देखें, जब हाई टाइड आई हुई तो समंदर का लेवल आपको बढ़ा हुआ लग रहा है और लो टाइड में आप देख सकते हैं कि समंदर का लेवल कम नज़र आ रहा है।
उसके अलावा मेन पार्ट्स जो होते हैं वो टाइटल TIDAL पावर प्लांट्स के कौन से हैं? A tidal power plant consist of three main parts. इसमें एक तो बैराज हो गया, यानी कि डैम स्ट्रक्चर हो गया, दूसरा स्विच गेट हो गया, यानी कि वो गेट जिससे पानी के फ्लो को हम जो है वो कम ज़्यादा करेंगे, और उसके अलावा तीसरा पार्ट उसकी जो है वो टरबाइन हो गई जिससे हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। ये देख सकते हैं बैराज जिसको कहते हैं, यानी कि इस तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसमें पानी को स्टोर किया जाता है। फिर उसके अलावा गेट गेट होते हैं, स्विच गेट होता है, जैसे आपने अक्सर नहरों पे या उस पर देखा होगा, एक गेट सा लगा होता है जिससे पानी को कम ज़्यादा करते हैं। और उसके अलावा स्टीम जनरेटर, एक स्टीम टरबाइन जो है, जो कि जैसे हाइड्रल पावर प्लांट्स होते हैं वहाँ पे टरबाइन लगी होती हैं, वो इस्तेमाल होती है। उसके अलावा single basin single basin scheme है, ये भी एक टेक्निक है। This scheme has one barrage and one water storage basin, one way system and incoming tide allow to fill the basin through sluice sluice ways during the tide and input. यानी कि वही चीज़ है कि एक बेसन बना हुआ है जिसमें जो है हमारा जो है गेट लगा हुआ है, जब हाई टाइड आएगी तो पानी को स्टोर कर लिया जाएगा और लो टाइड आएगी तो गेट को खोल के टरबाइन चलाई जाएगी। इसी तरह हमारे पास जो है वो डबल बेसन स्कीम होती है जिसमें हमारे पास जो है वो दो टरबाइनें होती हैं, दो बेसन होते हैं और जो है दो हमारे पास जो है वो गेट होते हैं। ये स्कीम भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा एडवांटेजेस देख लेते हैं TIDAL ENERGY के। ये इनएग्जॉस्टेबल एनर्जी है, यानी कि ना ख़त्म होने वाली एनर्जी है। टोटल एनर्जी is environment friendly है। उसके अलावा हमें पता है कि ज़मीन का इकहत्तर परसेंट एरिया जो है वो पानी से भरा हुआ है, तो इसको हम बहुत ज़्यादा पावर प्लांट्स हम लगा सकते हैं। Efficiency of tidal power plant, इसकी एफिशिएंसी जो है तकरीबन अस्सी परसेंट तक होती है। TIDAL ENERGY इसमें कोई फ्यूल वगैरह बर्न नहीं होता, जो कि एक बहुत बड़ा एडवांटेज है इसका। उसके अलावा life of tidal energy power plant is very long, यानी कि जो पावर प्लांट लगाए जाते हैं टाइडल में उनकी जो लाइफ है वो बहुत ज़्यादा होती है। और उसके अलावा क्योंकि क्यों पानी की डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है तो इससे हम बहुत ज़्यादा जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब इसके डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। Cost of construction tidal power plants, यानी कि TIDAL पावर प्लांट्स की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। They are very few ideal location, कुछ ही लोकेशंस हैं जहाँ पे हम इन पावर प्लांट्स को लगा सकते हैं, हर जगह पे हम इन पावर प्लांट्स को नहीं लगा सकते, ये इसका डिसएडवांटेजेस है। Intensity of sea wave is unpredictable and there can be damage to the power generation unit. समंदर का हमें कोई पता नहीं है, कभी उसमें बहुत बड़ी लहरें भी आ जाती हैं जिससे हमारा पावर प्लांट डैमेज हो सकता है। उसके अलावा समंदरी लाइफ जानवर जो हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। उसके अलावा actual generation is a short period of time. इसमें ये होता है कि दिन में एक दफ़ा जो है दो हाई और लो टाइड्स आती हैं, यानी कि फ्रिक्वेंसी बहुत कम है। ये भी एक मसला है जिससे हमारी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन कम होती है। और दूसरा ये है कि इसकी ट्रांसपोर्टेशन यानी कि ट्रांसमिशन जो है, अगर आप समंदर में पावर प्लांट लगाते हैं तो उसको फिर सिटी में, शहर में लेके कैसे, लेके किस तरह जाएंगे, तो ये इसका एक जो है डिसएडवांटेजेस है। तो इंशाल्लाह ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने डिस्कस किया TIDAL ENERGY को। तो अगले टॉपिक में इंशाल्लाह हम ओशन थर्मल एनर्जी को डिस्कस करेंगे।